देभुमी डायलोग के मन से मैं कुछ ऐसे अंसंग हीरोज को लाता हूँ जो समाज के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देते हैं मैं आज जिस पूरु फौजी से आपको मिला रहा हूँ वो 31 मार्च 2021 को रिटायर हुए और अप्रेल से ही यानि ठीक एक बहिने बाद उन्होंन में अपनी यूथ फिजिकल अकैडबी कर्ण प्रियाग में शुरू कर दी और इन 20 सालों में सबसे महत्पूर है वह 183 बच्चों को आर्मी में पुलिस में पैरा मिलिटी फोसेस में जॉइन करवा चुके हैं क्योंकि उन्होंने आर्मी में एक पीटी मास्टर का रोल अदा किया इसलिए उनका अनुभाव यहां पर काम आता है आप सोचिए कोई व्यक्ति फोसे रिटार्मेंट के आगे दुबारा जॉब अपॉर्चुनिटी इसकी तलाश में जाता है लेकिन अनिल फोजी ने ऐसा नहीं किया उन्होंने दूसरे युवाओं को प्रिरित किया और युवक यूतियों को कड़ी मेहनत कड़ी ट्रेनिंग के बाद आज उनके सिकाए हुए उनकी एकाडमी के कई बच्चे आज पेराबिल्टी फोसेज आर्मी और एससबी में जॉइन कर चुके हैं मेरे साथ कड़ प्रियाक से जुड़ने हैं अनिल सिंग नेगी अनिल फोज युद्र करना है वह वाकरी अभिनंदन का पात रहे तो पहले से आपके मन में था कि आपको अपने शेत्र के लोगों को ट्रेंट करना है उन्हें भी आर्मी और पैरामिल्टी फोसेश पें भेज़ना है प्रणाम सर मैं प्रणाम करूंगा देव भूमि डायलोग को सर मेरे यह सपना था सर और मैंने यह करना था क्योंकि मैंने देख़या है यूदा साती बहुत नस्य की प्रकोम में चल ले हैं नशा भूँ ज़ादा हो गया है और तो मैंने यह चीज मुहीम अपनाई कि मैंने योध फिजिकल एकडमी स्टार्ट करते हैं उसके बाद हमने सुरू किया तो काफी लड़के सैने में गए हैं और अभी जो रहा है हमारा जो अभी 26-37 तारिक को भरती कुर्दवार में जो भरती परकरिया हुई थी उसमें हमा मेडिकल में 35 लड़के फिट हुए थे और 6 लड़के धैरदुन एमेच के लिए रिफर हुए थे तो भगवान बद्रिविशाल और आप लोगों के आश्रिवास से 41 में से 41 लड़के सैने जोईन करें हैं तो जब एकडमी एक बहुत बड़ा व्यापार हो गया आप इन पच्चों को किस तरह से आप सिखाते क्योंकि डिसिप्लेन सबसे ज़्यादा जरूरी है सर अपने आपको लेता हूं सर मैं पहुजी जवान रहा हूं और एक डिस्प्लेन का बहुत बड़ा होता हमारा और उस प्रकार से सुबह उठना है सुबह चार बजी उठना है उसके जबास साम को फिर गैंस से खिलाते हैं एक घंटा तो तयारियां प्रकुल लगे रहते हैं साम लोग हमने अपने चैनल में वह बहुत दौडती है वह भी आपकी स्टूडेंट इस तरोजनी मेरे स्टूडेंट है सर मेरे स्टूडेंट सेरोजनी नांसको भी बहुत- देता हूं वो भी एक अच्छा कर रही है सर दोड़ लगई है दिन भर दोड़ने बागने पर बहुत अच्छा है तो आपको लगता है कि अगर यूद को इस तरह से हम इंवाल्व करेंगे इस तरह की एक्टिविटीज में इंवाल्व करेंगे तो जो नशे के खलाब जंग है उसमें हम जीत हासिल कर सकते देखो से यह बहुत जरूरी है हमको जब तक हमारा नसा नहीं छोटा तो तब कुछ नहीं हो सकता है मैं यही मुहीम अपनाता हूं कि यहर नसे को छोड़ो और फिजिकल फिटनेस बनो और फिजिकल फिटनेस अगर लड़का अगर युवासाती फिजिकल फिटनेस को पर ध्यान दे तो और लेड़ी उसका नसा दूर होना सुरू हो जाएगा तो फिटनेस के उपर बहुत बड़ा फरकूप रहता हम लोगों ने कापी मुहीम अपनाई यहां पर कापी हम मेरा सने कराते हैं कापी दौड़ भाग कराते हैं कापी स्पोर् बाटी कोरेंग से अर। सवत्तां से होता है सर कोई फिटनेस के लिए आता है कोई बॉडिवेट लॉस करने आता है कोई भरती का युओश होने आता है तो कि मैरी यह डिघुम लगातार चलती रहती है सर और मैं यह नहीं है सर कि मैं एक् población फिटनस म féस को लेकर कि अगर एक युवा साती बोलता है कि मुझे मेरा हाइट नहीं बढ़ रहा है तो उसके लिए भी मैं जवाबदार हूं हाइट नहीं बढ़ रहा है चैस नहीं बढ़ रहा है मेरे घुटने मिलते हैं अगर युवा बोलता है भाया मुझे दिकते हो रही है काफी लोग मेरे साथ मैं उत्र पैर मिल रहे हैं या मेरे हाइट नहीं बढ़ रही है या मेरे चैस्ट नहीं बढ़ रही है तो इसके वर्टसएप के वीडियो कॉल के माध्यम से नहीं सिकाते रहता हूं सतरा साल आपने फौज में सेवा दी है और वहाँ पर आप एक पीटी मास्टर थे तो आपका ये अनुभव बिलकुल यहां पर काम आ रहा है सर बहुत जादा सर मैं आठ साल पीटी उस्ताद रहा हूं उसके बाद मैं पांच भर्ती में इंवाल्व रहा हूं मेरा ये बहुत अनवाव है सर इसका बहुत अनवाव है और जो लड़के लेते हैं उनका मैं पूरा फायदा देता हूँ तो जो 183 आज डिफरिंट यानि आमी में एससबी में पेरामिलिटी फोसेस में चले गए हैं वो तो एक तरह से आपके ब्रैंड एम्बेस्टर बन गए हैं उस शित्र के उनको लेकर बाकी लोग भी इंस्पायर होंगे कि साथ नशानी करना है खूब मेहनत करनी है तब ही हम आ जाना जाना है कोई जोड़ी आपको वर्दी पहनी पहनी है पर नसा से दूर रोगे आप अपने घर को 20,000 में घर आपका घर परवार 20,000 में चल सकता है अगर आप नशा करोगे तो आपके लिए लाखों रुपे भी कम है मेरे यह सबसे बहले यह मुहीम रहता है आगे कर ल 41 में से 41 आपके आश्रिवास से और बद्रिनात के आश्रिवास से लड़के निकल रहे हैं और लड़के जोड़ भी रहे हैं काफी मेरे पास काफी कॉलें आ रही है भाई हम जोड़ने चाहते हैं भाई हम एकेडमी माना चाहते हैं तो अभी एकेडमी सुसार रूप से जब तो आप जैसे मैंने देखा कि कई पूर फौजी हैं वो बात में भी अपने लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज देखते हैं नौकरी की तलाश करते हैं आपने उस विकल्प को छोड़कर इस विकल्प को चुना तो कही ना कही शुरुवात से ही मन में ये चल रहा था कि नहीं मुझे अपने शेत्रे के युवाओं को याँ को आगे लाना है मुझे जू आता है मुझे उन तक पहुंचाना है है कि कर मैं के कर लिए MBO पर काफी उतार चला हो देखए और मुझे पता है लड़का यह तो नसा कर रहा यह तो इसकोस्सिंगाने वाला महीं मिल रहा है है मैनती है गडवाली हैं मोगा हमारे हमारे खुन से तो बहुत बड़े लिखे वह हैं तो हमारा कून जी मुझे आप से बात करके बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे कभी सौभाग के मिला तो मैं जब भी चमोली की तरफ आउंगा तो आपकी यूथ फिजिकल अकैडमी में जरूर आकर आपके मेहनत का शात्राओं से मिलूंगा और आपका जोच जो वहां पर दिखाई देत है उसको भी देखने का मौका मिलेगा लेकिन मैं आपका अभिनंदन करना चाहता हूं पूरे उत्वाखंड की ओर से आपको सादुवाद देता हूं कि एक ऐसे समय में जब हमारा युवा नशे की तरफ बढ़ ला है उसको रोक कर आप उसे वापस उसको जिन्दगी की ला रहे हैं और उसे जीवन का महत्व समझा रहे हैं और हमारे आये कहते हैं ना कबिरा जब हम पैदा हुए जगह से हम रोए ऐसी करनी कर चलो हम हसे जग रोए इस भाव को आप चरतार्त कर रहे हैं ऐसे उत्राखंडी को मैं सिल्यूट करता हूं और जब यह कहानी पूरे उत्राखंड और देश-विदेश तक पहुँचेगी तो जो अनिल फौजी है उसको लेकर हर उत्राखंडी के मन में कई गुना सम्मान बढ़ जाएगा और आप एक अंसंग हीरो आप नहीं रहेंगे बलकि सारे लोग आपको जानने लगेंगे कि देव भूमी उत्राखंड का एक पूर्व फौजी जो है वो अपने जैसे सेक्डो फौजियों को तयार कर रहा है माभारती की सेवा के लिए बहुत धन्यवाद अनिल फौजी जी आप लगे रहें इसी जोश के साथ और मैं चाहता हूँ जोश को आप दुगुना कर दीजिए क्योंकि 2025 में उत्राखं बनाना है नशे से मुक्त उत्राखंड बनाना है हर उत्राखंडी को ये संकल्प लेना होगा हर उत्राखंडी को अपने अंदर ये होसला लाना होगा कि मैं ना नशा करूंगा ना किसी को नशे करने दूंगा और ये जो नशे का कारोबार कर रहे हैं इनको निस्तो नाबू नहीं है इसलिए हमें जागरुकता भी फैलानी है और ऐसे लोगों के सामने खुलकर खड़ा भी होना है जो इस नशे के कारोबार में सनलिपते हैं और नशे से उकताखंड को मुक्त कराने में हर उत्राखंडी को अपना योगदान देना होगा ये देवभूमी तभी बचेग जब हम अपने युवाओं को नशे से मुक्त करा पाएंगे या नशे से बचा पाएंगे बहुत-बहुत धनेवाद हमारी इस खास पेशकस को देखने के लिए